नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money और डिजिटल न्यूज़ MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं VISESH INFOTECNICS लिमिटेड स्टॉक के बारे में। सो गाइस फिलहाल अगर यहाँ पे देखा जाए तो दोस्तों मार्केट में तेज़ी के बाद वापस गिरावट यहाँ पे देखने को मिल रही है और मार्केट अभी टाइम सेम क्लोजिंग प्राइस पर लगातार कंटिन्यूसली क्लोजिंग यहाँ पे रहने वाली है। फिलहाल इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो किस प्रकार की यहाँ पे होने वाली है, क्वार्टर 2 को लेकर अभी टाइम किस प्रकार की आउटलुक्स और अपडेट यहाँ पे नजर आ रही है, साथ ही साथ अभी टाइम कंपनी के चार्ट का जो संकेत है वो किस प्रकार का रह सकता है और अभी के टाइम हम लोग को किस प्रकार की बाय करके होल्डिंग अभी टाइम बनाने की आवश्यकता है और हम लोगों को दोस्तों अभी टाइम फ्रेश एंट्री लेनी चाहिए या नहीं, टारगेट क्या होने वाले, जानकारी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। सबसे पहले प्राइस की अगर आज की क्लोजिंग की अगर मैं बात करना चाहूँ तो दोस्तों 50 पैसे पर आज के मार्केट के यहाँ पे क्लोजिंग देखने को मिली है। उसी के साथ साथ अगर यहाँ पे देखा जाए तो दोस्तों 55 पैसे तक इंट्राडे का जो हाईएस्ट जंप है वो आज का यहाँ पे देखने को नजर आया है। पर इस बीच अगर यहाँ पे कंपनी की जो क्लोजिंग नजर आई है वो 50 पैसे पर यहाँ पे रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों अगर यहाँ पे देखा जाए तो पिछले टाइम कंपनी की जो कीमत यहाँ पे 65 पैसे तक भी यहाँ पे दोस्तों इंक्रीज यहाँ पे होती हुई देखने को मिली थी। पर उसके बाद अगर यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी का जो फंडामेंटल है वापस यहाँ पे गिरता हुआ नजर आया, क्योंकि दोस्तों लगातार जो तेज़ी थी वो इंक्रीज हुई 2 से 3 दिन के लिए, पर वापस लोअर सर्किट का जो सामना था वो हम लोग को यहाँ पे करना पड़ा। उसके बाद अब नजर आया कि कंपनी सेम प्राइस पर फिर से क्लोजिंग दे रही है, क्योंकि दोस्तों अगर यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी दोस्तों जो है अभी टाइम मार्केट कैप 189 करोड़ का नजर आ रहा है। ROC और ROE की बात की जाए तो डेटा जो है दोस्तों नेगेटिव नज़र आ रहा है, क्योंकि दोस्तों ROE और ROC में दोस्तों दोनों जो डेटा है वो पिछले टाइम पॉजिटिव आ चुके थे, पर अभी टाइम वापस नेगेटिविटी आती हुई देखने को मिली। उसी के साथ साथ अगर यहाँ पे देखी जाए तो दोस्तों कंपनी की जो 52 हाईएस्ट की जो प्राइस यहाँ पे रहने वाली है 90 पैसे देखने को मिल रही है। पर उसके विपरीत अगर मैं बात करना चाहूँ बुक वैल्यू की तो 1 रुपये 15 पैसे की वर्तमान में बुक वैल्यू देखने को मिल रही है। इंडस्ट्रीज़ पी की अगर मैं बात करना चाहूँ तो 35.3 के जो इंडस्ट्रीज़ पी जो है वर्तमान में देखने को मिल रही है। और ROE की अगर मैं बात करना चाहूँ 3 साल के ROE की अगर देखा तो एवरेज जो होने वाला है वो 1.06% नेगेटिव तक जा सकता हुआ नजर आ रहा है। पर कंपनी के ऊपर कर्ज की अगर बात की जाए 20 करोड़ का कर्ज यहाँ पे होने वाला है। कंपनी को अब तक दोस्तों अभी टाइम वर्तमान लास्ट 6 महीने तक दोस्तों अभी तक कोई भी जो है बड़ी डील यहाँ पे नहीं मिली, किसी छोटा पर जो कर किसी प्रोजेक्ट पर अभी तक कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं हुआ है। इसी के चलते अभी कंपनी में नेगेटिविटी काफ़ी ज़्यादा देखने को नजर आई, क्योंकि दोस्तों अगर इतनी देर में कंपनी को अगर कोई प्रोजेक्ट लास्ट 1 ईयर का अगर रिकॉर्ड अगर यहाँ पे देखा जाए तो उसमें भी आप लोगों को कोई प्रोजेक्ट आप लोगों को कंपनी के डेटाबेस पर नज़र नहीं आने वाला है। पर कंपनी की EPS rate में काफ़ी अच्छा सुधार यहाँ पे माना जा सकता है, क्योंकि अगर यहाँ पे देखी जाए तो सेल्स की ग्रोथ पिछले टाइम काफ़ी ज़्यादा जो नेगेटिव नजर आ रही थी 3 से 4% पर देखने को मिल रही थी, उसमें सुधार यहाँ पे धीरे धीरे देखने को मिला। प्रॉफिट की ग्रोथ वापस यहाँ पे दोस्तों डाउनफॉल की तरफ जाती हुई नजर आ रही है। फिलहाल कंपनी जो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो काफ़ी कम नज़र आ रही है 1.95% की, क्योंकि पब्लिक होल्डिंग यहाँ पे 98% की देखने को मिलने वाली है।
कंपनी के लास्ट 1 ईयर की अगर सेल्स की अगर बात की जाए तो 0.54 करोड़ की जो है सेल आप लोग को नजर आ सकती है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अगर यहाँ पे देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव यहाँ पे 443% तक जाता हुआ नजर आ रहा है। तो दोस्तों अभी टाइम टोटल जो डेटा है, कैलकुलेशन डेटा अगर यहाँ पे देखा जाए तो जो यहाँ पे होने वाला 7 से यहाँ पे देखा जाए 60% जो डेटा है वो यहाँ पे नेगेटिव जा सकता है। कंपनी के Q2 के टारगेट्स की अगर मैं बात करना चाहूँ तो टारगेट्स यहाँ पे 65 से 75 पैसे के बीच यहाँ पे जा सकते हैं, क्योंकि वर्तमान में सेल्स की ग्रोथ, प्रॉफिट की ग्रोथ, ROC, ROI और तीनों जो चारों जो इंपॉर्टेंट जो सेगमेंट उन पर अभी टाइम नेगेटिविटी छाई हुई है। तो इस चीज़ को दोस्तों देखना इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट जो फंडामेंटल प्रमोटर्स की होल्डिंग को यहाँ पे देखना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों वो अगर यहाँ पे देखे जाए काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव आती हुई देखने को मिल रही है। फिलहाल दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बता दूँ, चैनल पर नए हो तो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पर जरूर से सेलेक्ट कर लेना। फिलहाल दोस्तों अगर यहाँ पे देखे जाए तो कंपनी की जो अभी टाइम पॉजिटिविटी जो रहने वाली है, कंपनी का लगभग कर्जमुक्त देखने को मिल रही है। स्टॉक अपने बुक वैल्यू से 0.43 गुना ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, पर नेगेटिविटी ब्याज एवरेज अनुपात कम रहने वाला है। पिछले 5 सालों में कंपनी की जो सेल्स की ग्रोथ है वो लगभग 63% गिर चुकी है। कंपनी प्रमोटरिंग होल्डिंग की जो है, प्रमोटर्स की जो होल्डिंग मैंने आप लोग को स्टार्टिंग पर बताया कि वो काफ़ी कम है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। फिलहाल कंपनी के लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट की अगर बात करना चाहूँ तो लास्ट क्वार्टर में कंपनी को दोस्तों है लॉस का सामना यहाँ पे करना पड़ा, क्योंकि दोस्तों कंपनी की सेल की यहाँ पे जो सेल यहाँ पे देखने को मिली 0.11 करोड़ की सेल यहाँ पे हुई, 0.45 करोड़ का कंपनी को खर्च हुआ और ऑपरेटिंग जो प्रॉफिट हुआ वो भी 0.34 करोड़ का यहाँ पे देखने को मिला। तो इसी के चलते कंपनी को लॉस का ज़्यादा सामना करना पड़ा और टोटल जो कंपनी को लॉस हुआ 0.95 करोड़ का जो लॉस यहाँ पे कंपनी को यहाँ पे झेलना पड़ा है। तो कंपनी की जो टोटल जो कैलकुलेशन डेटा मैंने आप लोग को पहले बताया था कि कंपनी का जो डेटा है 60% जो डेटा है वो यहाँ पे नेगेटिव जा सकता है। फिलहाल कंपनी लगातार जो है उतार चढ़ाव काफ़ी देखने को मिले। अभी टाइम वर्तमान चार्ट का जो संकेत दोस्तों जो देखने को मिल रहा है वो दोस्तों अभी टाइम तेज़ी को दर्शाता हुआ नजर आ रहा है, पर ऑपरेटर्स का गेम और इंडियन मार्केट की जो क्रेज यहाँ पे जो देखने को मिल रही उसी के चलते लगातार जो है नेगेटिविटी छाई हुई देखने को नजर आ रही है मार्केट पर। और अगर यहाँ पे जिस प्रकार के जो टारगेट्स यहाँ पे नजर आ रहे हैं, जिस प्रकार वर्तमान गिरावट यहाँ पे देखने को मिल रही है, तो दोस्तों टारगेट जो 65 से 75 पैसे वाले जो हमने सजेस्ट किए थे, एक्सपर्ट किराए भी जो सजेस्ट हुए थे वो भी यहाँ पे नेगेटिव जा सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आपकी नज़र में इस शेयर की और कोई बेसिक जानकारी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, जो भी चैनल पर नया है चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, आंसर सबके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलता है नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।